दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बहुत ही इंटरेस्टिंग एनिमेशन वीडियो बनाना सीखेंगे, जिसमें दोस्तों अगर आपका कोई कॉन्सेप्ट है कि धारा की चाल और नाव की चाल में अंतर ज्ञात करें, इस कॉन्सेप्ट को हम powerpoint presentation की मदद से कैसे अपने स्टूडेंट को एक्सप्लेन कर सकते हैं, तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग यही सीखने वाले हैं। तो दोस्तों अगर आप जानना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, तो दोस्तों आप इस वीडियो पे बने रहिए, देखते रहिए और सीखते रहिए। तो दोस्तों सबसे पहले आप अपने लैपटॉप या पीसी में PowerPoint ओपन कर लेंगे, ठीक है। और PowerPoint ओपन होने के बाद दोस्तों आपको लेआउट पे क्लिक करना है। लेआउट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों तो यहाँ से आपको ब्लैंक स्लाइड ले लेना है। ब्लैंक स्लाइड लेने के बाद दोस्तों आपको इंसर्ट टैब पे क्लिक करना है। इंसर्ट टैब पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको शेप में जाना है। शेप में जाने के बाद दोस्तों आप थोड़ा सा नीचे आएंगे और यहाँ पे दोस्तों आपको वेव का ऑप्शन मिलता है, ठीक है। यहाँ पे आपको एक शेप मिलता है डबल वेव, ठीक है। आप इस शेप को सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद दोस्तों आप कुछ इस तरह से जो है यहाँ पे वेव ड्रॉ कर लेंगे, कुछ इस तरह से, ठीक है। और फिर दोस्तों आप कंट्रोल डी दबा करके आप इसका डुप्लीकेट बना लेंगे और इसे दोस्तों आप इसमें कुछ इस तरह से इसे रख लेंगे। फिर दोस्तों आप कंट्रोल डी दबा करके इसका डुप्लीकेट बनाएंगे और फिर दोस्तों आप कंट्रोल डी दबा करके इसका डुप्लीकेट बना लेंगे, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों हम लोग इन सभी को एक साथ सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद दोस्तों हम लोग सेव फॉर्मेट पे क्लिक करेंगे, अलाइन में जाएंगे और यहाँ से दोस्तों हम लोग मिडिल सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद हम लोग कंट्रोल जी से इन सभी का ग्रुप बना लेंगे। उसके बाद दोस्तों हम लोग सेव फॉर्मेट में रहते हुए सेव फिल में जाएंगे और यहाँ से दोस्तों आप जो भी कलर फिल करना चाहें इसमें कलर फिल कर देंगे। शेप आउटलाइन में जाएंगे और यहाँ से नो आउटलाइन कर देंगे, ठीक है। चलिए इतना होने के बाद दोस्तों आप इस पर क्लिक करेंगे और उसके बाद दोस्तों आप अलाइन पे क्लिक करेंगे और इसे सेंटर कर लेंगे कुछ इस तरह से, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों आप इसे जो है थोड़ा सा लेफ्ट साइड इसे बाहर कर देंगे कुछ इस तरह से, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आप इस शेप के ऊपर क्लिक करेंगे, एनिमेशन टैब पे क्लिक करेंगे और उसके बाद दोस्तों यहाँ आपको एनिमेशन पेन ओपन कर लेना है ताकि हम ये देख सकें कि इसमें हम कौन कौन सा एनिमेशन अप्लाई कर रहे हैं। उसके बाद दोस्तों आपको ऐड एनिमेशन के ऊपर क्लिक करना है और थोड़ा सा आप नीचे आएंगे और मोशन पाथ वाले कैटेगरी में आने के बाद दोस्तों यहाँ से आपको इसमें लाइन एनिमेशन अप्लाई कर देना है, ठीक है। अभी दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो है ऊपर से नीचे जा रहा है, तो हम लोग क्या करेंगे, इफेक्ट ऑप्शन में जाएंगे और इसमें दोस्तों हम लोग फ्रॉम राइट सेलेक्ट करेंगे तो ये कुछ जो है इस तरह से आता हुआ दिखेगा। इतना होने के बाद दोस्तों हम लोग एनिमेशन के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पे ड्रॉप डाउन पे क्लिक करेंगे, इफेक्ट ऑप्शन में जाएंगे और उसके बाद दोस्तों इफेक्ट ऑप्शन में आने के बाद दोस्तों ये जो स्मूथ स्टार्ट है इसे नन कर देंगे, स्मूथ एंड को भी नन कर देंगे, टाइमिंग में आएंगे और यहाँ पे रिपीट में दोस्तों हम लोग कर देंगे अनटिल एंड ऑफ स्लाइड, ठीक है। और उसके बाद आप इसे ओके कर देंगे तो ये कुछ इस तरह से चलता रहेगा, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों आप इसे क्लोज कर दीजिए। और ये जो दोस्तों हमारा सेफ है इसे पकड़ के हम लोग यहाँ रख लेते हैं। और ये जो दोस्तों हमारा एंड पॉइंट है इसे हम लोग इस तरह से रहने देते हैं। एक बार दोस्तों हम लोग इसे प्ले करके देख लेते हैं, ये कुछ इस तरह से ये चलता रहेगा। लेफ्ट साइड थोड़ा बढ़ा लेंगे और राइट साइड दोस्तों यहाँ पे जो है बिल्कुल स्लाइड के ऊपर ही रहेगा। उसके बाद दोस्तों आप इसे एक बार प्ले करके देख लेंगे कि ये चलते चलते जो है ये स्लाइड के अंदर तो नहीं आ जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों देखिए मैं प्ले करके जब देखता हूँ तो यहाँ पे देख सकते हैं कि ये इस किनारे से लेकर के इस किनारे तक बिल्कुल परफेक्ट है। उसके बाद दोस्तों इस शेप के ऊपर क्लिक करेंगे और कंट्रोल डी से इसका डुप्लीकेट बना लेंगे। और उसके बाद दोस्तों आप इसे इसके जस्ट नीचे रखेंगे कुछ इस तरह से। और उसके बाद दोस्तों आप सेव फॉर्मेट में जाएंगे, सेव फिल में जाएंगे और इसमें दोस्तों आप कोई दूसरा कलर फिल करा सकते हैं कुछ इस तरह से। फिर दोस्तों आप कंट्रोल डी दबा करके इसका डुप्लीकेट बनाएंगे और सेव फिल में जाएंगे और इसमें दोस्तों आप कोई दूसरा कलर ले सकते हैं, ठीक है। तो आप जो भी कलर देना चाहें तो आप इस तरह से इसमें कलर फिल करा लेंगे इस तरह से। फिर दोस्तों आप इस पर क्लिक करेंगे, कंट्रोल डी से इसका डुप्लीकेट बनाएंगे और इसे दोस्तों आप थोड़ा सा नीचे लेकर के आएंगे। और उसके बाद दोस्तों आप सेव फिल में जाएंगे और इसमें दोस्तों कोई और कलर इसमें फिल करा लेंगे कुछ इस तरह से। इस तरह से दोस्तों इसमें आप जो भी कलर फिल कराना चाहें आप करा लेंगे। और उसके बाद दोस्तों आप एनिमेशन पेन को क्लोज कर देंगे। उसके बाद दोस्तों आप इन सभी को एक बार सेलेक्ट करेंगे और अरेंज पे क्लिक करेंगे, अलाइन में आएंगे। अलाइन में आने के बाद दोस्तों हम लोग यहाँ से इसे सेंटर सेलेक्ट कर देंगे। तो ये हमारा सभी जो है एक दूसरे के बराबर में आ जाएगा। और उसके बाद दोस्तों हम इन सभी को पकड़ के बिल्कुल यहाँ पे किनारे में रख देंगे, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों हम लोग इन सभी को एक बार सेलेक्ट करेंगे और इसे दोस्तों सरका के थोड़ा सा जो है स्लाइड के नीचे लेकर के आएंगे कुछ इस तरह से। और उसके बाद दोस्तों हम लोग एक, एक बार जो है स्लाइड शो करके देख लेंगे कि ये कुछ इस तरह से ये हमारा धारा बह रही है, ठीक है। तो इस तरह से ये हमारा चलते रहना चाहिए, ठीक है। तो ये बिल्कुल हमारा परफेक्ट है। तो ये हमारा धारा बन गया है। अब यहाँ पे हमें नाव बनाना है। तो नाव बनाने के लिए दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, इंसर्ट टैब पे क्लिक करेंगे, शेप में आएंगे। यहाँ से दोस्तों आप ये वाला बेसिक शेप में आने के बाद दोस्तों आप ये वाला एनिमेशन ये वाला एनिमेशन आप सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद दोस्तों आप कुछ इस तरह से ये शेप ड्रॉ कर लेंगे। और ये जो येलो डॉट दिख रहा है दोस्तों आप इसे पकड़ के थोड़ा सा राइट साइड सरका लेंगे। और उसके बाद दोस्तों आप रोटेट में आएंगे और यहाँ से दोस्तों आप इसे फ्लिप वर्टिकल कर लेंगे, ठीक है। और इसे दोस्तों पकड़ के आप यहाँ पे रखेंगे, ठीक है। उसके बाद दोस्तों वापस से आप शेप में आएंगे और यहाँ से दोस्तों आप एक रेक्टेंगल सेलेक्ट करेंगे कुछ इस तरह से, और यहाँ पे दोस्तों आप एक रेक्टेंगल ड्रॉ कर लेंगे कुछ इस तरह से, ठीक है। और कंट्रोल डी दबा करके दोस्तों आप इसका डुप्लीकेट बना लेंगे और इसे इस साइड रखेंगे। उसके बाद दोस्तों हम लोग रोटेट में आएंगे और इसे दोस्तों हम लोग फ्लिप, फ्लिप हॉरिजॉन्टल कर लेंगे और इसके बाद दोस्तों हम लोग इसको इस तरह से रख लेंगे। इन दोनों शेप को एक साथ सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। यहाँ पे हमने ये जो शेप बनाया है इन दोनों को एक साथ सेलेक्ट करेंगे, कंट्रोल जी से इन दोनों का ग्रुप बना लेंगे और फिर दोस्तों हम लोग इन तीनों शेप को एक साथ सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद दोस्तों हम लोग अरेंज पे क्लिक करेंगे, अलाइन में आएंगे और यहाँ से दोस्तों हम लोग सेंटर सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों हम लोग इन तीनों को एक साथ सेलेक्ट करेंगे, कंट्रोल जी से इसका ग्रुप बना लेंगे। तो ये हमारा जो है नाव बन गया है। नाव बन जाने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, इसे बिल्कुल यहाँ पे रखना है और उसके बाद दोस्तों आपको सेव फॉर्मेट में आना है और सेव फील में आना है और उसके बाद दोस्तों आप नाव में जो भी कलर देना चाहें आप इस तरह से कलर फिल करा देंगे, ठीक है। तो यहाँ से दोस्तों मैं ये कलर इसमें फिल करा देता हूँ। शेप आउटलाइन में जाएंगे, नो आउटलाइन कर देंगे, ठीक है। दोस्तों आप इन दोनों शेप में कोई और कलर फिल कराना चाहें तो आप इन दोनों शेप में कोई और कलर फिल करा सकते हैं। इस शेप के ऊपर क्लिक करेंगे, ठीक है, कुछ इस तरह से डबल क्लिक करेंगे, शेप फिल में जाएंगे और इसमें दोस्तों कुछ दूसरा कलर हम लोग फिल करा लेते हैं कुछ इस तरह से, ठीक है। फिर दोस्तों हम लोग नाव के ऊपर क्लिक करेंगे, इस पर राइट क्लिक करेंगे और सेंड टू बैक कर देंगे कुछ इस तरह से। इतना हो गया। इतना होने के बाद दोस्तों हम लोग इंसर्ट टैब पे क्लिक करेंगे। यहाँ दोस्तों हम लोग पिक्चर सेलेक्ट करेंगे, ऑनलाइन पिक्चर दोस्तों हम लोग सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ रिवर इलस्ट्रेटर लिख करके एंटर कर देंगे। रिवर इलस्ट्रेटर लिख करके सर्च करेंगे तो कुछ इस तरह का आपके सामने जो है, अ, इमेज आ जाएंगे, ठीक है। तो इसमें दोस्तों आप जो भी इमेज लेना चाहें आप ले सकते हैं। तो ये वाला इमेज मैं यहाँ से सेलेक्ट कर लेता हूँ और इसे दोस्तों इसमें इंसर्ट करा लेता हूँ। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि कुछ यहाँ पे लिखा हुआ भी आ गया है, तो हम इस पे क्लिक करके इसे पहले डिलीट कर लेंगे। फिर दोस्तों हम लोग इमेज को सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद दोस्तों हम लोग क्रॉप के ड्रॉप डाउन पे क्लिक करेंगे, एस्पेक्ट रेशियो में आएंगे और यहाँ से दोस्तों हम लोग सिक्सटीन रेशियो नाइन सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों हम लोग इसे क्रॉप कर लेंगे।
उसके बाद दोस्तों इस पर राइट क्लिक करेंगे और इसे दोस्तों हम लोग यहाँ से कट कर लेते हैं, ठीक है। फिर दोस्तों ये जो बैकग्राउंड है इस पर आप राइट क्लिक करेंगे, फॉर्मेट बैकग्राउंड पे क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है पिक्चर और टेक्सचर फिल, आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे दोस्तों आपको क्लिपबोर्ड पे क्लिक कर देना है। तो ये इमेज दोस्तों आपके बैकग्राउंड में आ जाएगा, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि ये नाव का जो कलर है ये इस पे थोड़ा सा सूट नहीं कर रहा है, तो हम लोग इसमें कोई दूसरा कलर फिल करा लेते हैं। तो सेव फॉर्मेट में जाएंगे, फिल में जाएंगे और इसमें दोस्तों कोई दूसरा कलर हम लोग यहाँ से फिल करा लेते हैं। फिर दोस्तों हम लोग इस नाव को उसके बाद दोस्तों हम लोग नाव पे क्लिक करेंगे, सेफ इफेक्ट में जाएंगे, शैडो में जाएंगे और इसमें दोस्तों कुछ इस तरह का शैडो हम लोग इसमें अप्लाई कर लेते हैं, ठीक है। ये जो हमारा दोस्तों सेफ है नीचे वाला, इन सभी को एक साथ सेलेक्ट करके स्लाइड में थोड़ा इस तरह से किनारे में रख लेंगे, ठीक है। बस इतना ही दोस्तों आपको करना है और उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ से फिट टू स्क्रीन कर देना है। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे अपना सवाल कॉपी पेस्ट कर देंगे। नौ को सेलेक्ट कीजिए, एनिमेशन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों हम लोग ऐड एनिमेशन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से दोस्तों हम लोग इसमें टीटर एनिमेशन अप्लाई करेंगे ताकि ये नाव जो है कुछ इस तरह से हिलता डुलता दिखेगा। उसके बाद दोस्तों हम लोग एनिमेशन पेन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कि ये एनिमेशन लग गया है, ठीक है। और यहाँ पे दोस्तों ऑन क्लिक है तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग विथ प्रीवियस रख लेते हैं। और ये नौ में जो हम लोग टीटर एनिमेशन दिए हैं, ठीक है, आप नौ पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे देखेंगे कि ये एनिमेशन जो है नौ का एनिमेशन है। आप इस पर डबल क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का विंडो ओपन होगा। टाइमिंग में आएंगे और यहाँ पे दोस्तों रिपीट हमने नहीं दिया था, इसलिए एक बार ही जो है ये हील डूल करके बंद हो गया था, इसलिए दोस्तों इसमें हम लोग रिपीट दे देंगे अनटिल एंड ऑफ स्लाइड, ठीक है, और ओके कर देंगे। तो इस बार दोस्तों अब ये हमारा जो है फाइनल स्लाइड तैयार हो गया है। बाकी दोस्तों आप इसमें जो है अपना सवाल कॉपी पेस्ट कर देंगे और उसके बाद दोस्तों आप यहाँ से फिट टू स्क्रीन कर देंगे और उसके बाद दोस्तों आप इस तरह से प्ले करके देख सकते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये हमारा नाव भी जो है चल रहा है और ये धारा भी हमारा चल रहा है। तो इस तरह से दोस्तों आप नाव की चाल और धारा की चाल में अंतर एक्सप्लेन करने के लिए या अपने स्टूडेंट को कुछ इस तरह का कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन करने के लिए जिसमें कि सवाल है कि नाव की चाल या धारा की चाल इतना है तो इसमें आप नाव की चाल कैसे ज्ञात करेंगे या धारा की चाल कैसे ज्ञात करेंगे, इस तरह का कोई कॉन्सेप्ट है या सवाल है तो इस चीज़ को एक्सप्लेन करने के लिए दोस्तों आप इस तरह का स्लाइड तैयार कर सकते हैं, ठीक है। तो बस दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। आई होप कि ये tutorial, ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर दोस्तों ये वीडियो, ये tutorial पसंद आया है तो आप इस वीडियो को लाइक कर हमारा मनोबल बढ़ाएं। powerpoint presentation को और बेहतर तरीके से सीखने के लिए इस channel को सब्सक्राइब करके जाएं। तो चलिए दोस्तों मिलता हूं फिर नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट tutorial में। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।